अथश्री प्रतमोध्यार श्री दुर्गासप्तशती श्री मारकंडे जी बोले सूरी के पुत्र सावर्णी जो आठवे मनु कहे जाते हैं उनकी उत्पत्ते की कथा विस्तार पूर्वक कहता हूं सूरी कुमार महाभाग सावर्णी भगवती महा माया अनुग्रह से जिस प्रकार मनवंतर के स्वामी हुए वही प्रसंग सुनाता हूं पूर्वकाल की बात है स्वरोचिश मनवंतर में सुरत नाम के एक राजा थे जो चैत्रवंश में उत्पन्न हुए थे उनका समस्त भूमंडल पर अधिकार था वो प्रजा का अपने ओरस पुत्रों की भाती धर्म पूर्वक पालन करते थी तो भी उस समय कोला विद्वनसी नाम के शत्री उनके शत्रू हो गए राजा सुरत की दंड नीती बड़ी प्रबल थी उनका शत्रों के साथ संग्राम हुआ यद भी कोला विद्वनसी संख्या में कम थे तो भी राजा सुरत युद्ध में उनसे परास्त हो गए तब वे युद्ध भूमी से अपने नगर लोट आए और केवल अपने देश के राजा होकर रहने लगे किन्तु वहां भी उन प्रबल शत्रों ने उस समय महाभाग राजा सुरत पर आक्रमन कर दिया राजा का बल शीन हो चला था इसलिए उनके दुष्ट बलवान एवं दुरात्मा मंत्रियों ने वहां उनकी राज धानी में राज की सेना और खजाने को हतिया लिया सुरक्षा का प्रबुत्व नश्ट हो चुका था इसलिए वे शिकार खेलने के बहाने घोडे पर सवार हो वहां से अकेले ही एक घने जंगल में चले गए वहां उन्होंने विप्रवर मेदा मुनी का आश्रम देखा जहां कितने ही हिंसक जीव परम शांत भाव से रहते थी मुनी के बहुत से शिष्य उस वन की शोबा बढ़ा रहे थे वहां जाने पर मुनी ने उनका सतकार किया और वे उन्होंने मुनी शेष्ट आश्रम पर इधर उधर विचरते हुए कुछ काल तक रहे फिर ममता से आकरश्चित होकर वहां इस प्रकार चिंता करने लगे पूर्वकाल में मेरे पूर्व जोने जिसका पालन किया था वही नगर आज मुझ से रहित है पता नहीं मेरे दुराचरी ब्रत गण उसकी धर्म पूर्वक रक्षा करते हैं या नहीं जो सदा मद की वर्षा करने वाल और शूर वीर था वह मेरा प्रदान हाती अब शत्रों की अधीन होकर ना जाने किन भोगों को भोगता होगा जो लोग मेरी क्रपा धन और भोजन पाने से सदा मेरे पीछे पीछे चलते थे वे निश्य ही अब दूसरे राजाओं का अनुसरन करते होंगे उन अव्याई लोगों के द्वारा सदा खर्च होते रहने के कारण अत्यंत कष्ट में जमा किया हुआ मेरा वै खजाना खाली हो जाएगा ये तथा और भी कई बाते राजा सूरत नरंतर सोचते रहते थे एक दिन उन्होंने वहाँ विप्रवर मेधा के आश्रम के निकट एक वैश्य को देखा और उससे पूछा भाई तुम कौन हो यहाँ तुमारे आने का क्या करण है तुम क्यों शोक गरस्त और अन्मने से दि प्रणाम करकी कहा वैश्य बोला राजन मैं धनियों के कुल में उत्पन एक वैश्य हूँ मेरा नाम समाधी है मेरे दुष्ट इस्त्री पुत्रों ने धन की लोग से मुझे घर से बाहर निकाल दिया है मैं इस समय धन इस्त्री और पुत्रों से वंचित हूँ मेरे जानता कि मेरे पुत्रों की इस्तरी की और स्वजनों की कुशल है या नहीं, इस समय घर में वे कुशल से रेते हैं, अतवा उन्हें कोई कष्ट है, वे मेरे पुत्र कैसे हैं, क्या वे सदाचारी है अतवा दुराचारी हो गए हैं, राजन राजा ने पूछा जिन लोवी इस्त्री पुत्र आदी ने धन के कारण तुम्हें घर से निकाल दिया उनके प्रती तुमारे चित्त में इतना स्ने का पंदन क्यों है वैश्य बूला आप मेरे विशय में जैसी बात कहते हैं वह सब ठीक है किन्तु क्या करूं मेरा मन निष्ठुत्रा नहीं धालन करता जिनोंने धन के लोब में पढ़कर पिता के प्रती इसने है पती के प्रती प्रेम तथा आत्मी जन के प्रती अनुरागता अनुराग को तिलान जली दे मुझे घर से निकाल दिया है उने के प्रती मेरे रिदय में इतना इसने है महा मते गुणहेन बंदों के प्रती भी जो मेरा चित इस प्रकार प्रेममगन हो रहा है यह क्या है इस बात को मैं जान कर भी नहीं जान पाता उनके लिए मैं लंबी सांसे ले रहा हूँ और मेरा रिदय अत्यन्त दुखित हो रहा है उन लोगों में प्रेम का सवर्था अभाव है तो भी उनके प्रती जो मेरा मन निश्टुर नहीं हो पाता इसके लिए क्या करूँ मारकंडे जी कहते हैं ब्रह्मान तदंतर राजाओं में श्रेष्ट सुरत और वह समाधी नामक वैश दोनों साथ साथ मेधा मुनी की सेवा में उपस्थित हुए और उनके साथ यथा योग्य न्याया नुकुल विनएपूर्ण बरताव करके बैठे तत्पशात वैश और रा आप आरंब किया राजा ने कहा बगवन मैं आपसे एक बात पूछना चाता हूँ उसे बताईए मेरा चित अपने अधीन ना होने के कारण वह बात मेरे मन को बहुत दुखी दुख देती है जो राज मेरे हाथ से चला गया है उसमें और उसके संपोर्ण अंगों में मेरी मम अंता बनी हुई है मुनिश्रेष्ट यह जानते हुए भी कि वह अब मेरा नहीं है अज्यानी की भाती मुझे उसके लिए दुख होता है यह क्या है इदर यह वैश्य भी घर से अपमानित होकर आया है इसके पुत्र इस्त्री और ब्रत्यों ने इसे छोड़ दिया है स्वजनों भी इसका परित्याक कर दिया है तो भी यह उनकी प्रती अत्यंत हार्दिक स्ने रखता है इस प्रकार यह तथा मैं दोनों ही बहुत दुखी हैं जिसमें प्रत्यक्ष दोश्ट देखा गया है उस विशय के लिए हमारे मन में ममता जनित आकर्शन पैदा हो रहा ह महाभाग हम दोनों समझदार हैं तो भी हमसे जो मोह पैदा हुआ है यह क्या है विवेक शोन्य पुरुष की भाती मुझसे मुझमें और इसमें भी यह मूरता प्रत्यक्ष दिखाई देती है रिशी बोले महाभाग विशय मार्ग ज्यान सब जीवों को है इसी प्रकार विशय भी सबके लिए अलग अलए है कुछ प्राणी दिन में नहीं देखते और दूसरे रात में नहीं देखते तदा कुछ जीव ऐसे हैं जो दिन और रात्री में भी बराबर ही देखते हैं यह ठीक है कि मनुष्य समझदार होते हैं, किन्तु केवल वे ही ऐसे नहीं होते, पशु पक्षी और मरिग आदी सभी प्राणी समझदार होते हैं, मनुष्यों की समझ भी वैसी ही होती है, जैसी उन मरिग और पशुओं की होती है, तथा जैसी मनुष्यों की होती है, वैसी ही उने म्रग पक्षी आदिकी ही होती है यह तथा अन्य बाते भी प्रायह दोनों में समान ही होती है समझ होने पर भी इन पक्षियों को तो देखो यह स्वैम भूख से बिड़त हुए भी मोह वश बच्चों की चोंच में कितने चाव से अन्य के दाने डाल रहे है नरशेश्ट क्या तुम नहीं देखते कि यह मनुष समझदार होते हुए भी लोववश अपने किये हुए उपकार का बडला पाने के लिए पुत्रों की अबिलाशा करते हैं यद्धपी उन सब में समझ की कमी नहीं है तथा पी वे संसार की इस्तिती जन्म मरण की परंपरा बनाए रखने वाले भगवती महा माया के प्रभाव द्वारा ममता मय भवर से युक्त मोह के गहरे गर्त में गिराए गए हैं इसलिए इसमें आश्यर नहीं करना चाहिए जगदीश्वर भगवान विष्णु की योग निद्रा रूपा जो भगवती महा माया है उन्हीं से यह जगत मोहित हो रहा है वे भगवती महा माया देवी ज्यानियों के बीचित्त को बलपूर्वक खीच कर मोह में डाल देती है वे ही इस संपूर्ण चराचर जगत की श्रश्टी करती है तथा वे ही प्रसन होने पर मनुष्यों को मुक्ती के लिए वर्दान देती है वे ही परा, विद्या, संसार, बंदन और मोक्ष की हेतु, भूता, सनातनी देवी तथा संपूर्ण इश्वर के अधिकारी है राजा ने पूछा, भगवन जिने आप महा माया कहते हैं वे देवी कौन है, ब्रह्मन उनका अविर्भाव कैसा हुआ, तथा उनके चरित्र कौन-कौन है ब्रह्म वेक्ताओं में श्रेष्ट महर्शी, उन देवी का जैसा प्रभाव हो, जैसा स्वरूप हो, और जिस प्रकार प्रादुर्भाव हुआ हो, वह सब मैं आपके मुक से सुनना चाता हूँ रिशी बोले, राजन वास्तव में तो वे देवी नित्थ स्वरूपा ही है, संपूर जगत उनी रूप है, उन्होंने समस्त विश्व को व्याप्त कर रखा है, तथा पी उनका प्राकट अनेक प्रकार से होता है, वह मुझ से सुनो, यत भी वे नित्य और अजन्मा हैं, त उस समय लोक में उत्पन हुई कहलाती है, कल्प के अंत में जब संपूर जगत एकाक्रण एकाण वन में निमगन हो रहा था, और सब के प्रभू बगवान विश्णो शेक शेशनाक की सैया बिचा कर योग निद्रा का आश्यर ले रहे थे, उस समय उनके कानों के मैल से दो भयंकर असुर उत्पन हुए, जो मदू और कैटब की नाम से विख्यात थे, वे दोनों ब्रह्मा जी का वद करने को तैयार हो गए, भगवान विश्णो की नाभी कमल से विराजमान प्रजापती ब्रह्मा जी ने जब उन दोनों भयानक असुर को अपने पास आया और भग भगवान को सोया हुआ देखा, तब एका ग्रचित होकर उनोंने भगवान विश्णो को जगाने के लिए उनों नेत्रों में निवास करने वाली योग निद्रा का स्तनबन आरंब किया, जो इस विश्व की अधिश्वरी जगत को धारन करने वाली, संसार का पालन और संघा टता तेज स्वरूप भगवान विश्णो की अनुपम शक्ती है, उनी भगवती निद्रा देवी की भगवान ब्रह्मा इस्तुति करने लगी ब्रह्मा जी ने कहा देवी तुमी स्वाहा तुमी स्वधा और तुमी वश्टकार हो स्वर्क भी तुमारे ही सुरूप है तुमी जीवन दाइनी सुधा हो नित्य अक्षर प्रणाव में अकार उकार मकार इन तीन मात्राओं के रूप में तुमी इस्टित हो तथा इन तीन मात्राओं के अतिरिक्त जो बिंदु रूपा नित्य अर्द मात्रा है जिनका विशेश रूप से उपचारण नहीं किया जा सकता वेहे भी तुम ही हो देवी तुम ही संध्या सावित्री तथा पनम जन्नी हो देवी तुम ही इस विश्व ब्रह्मान को धारण करने वाली हो तुमसे ही इस जगत की श्रष्टी होती है तुम ही से इसका पालन होता है और सदा तुम ही कल्प के अंत में सब को अपना ग्रास पना लेती हो जगनमई देवी इस जगत की उत्पत्ती के समय तुम श्रिस्टी रूपा हो पालन काल में इस्थित रूपा हो तथा कलपात में समय संगार रूप धारण करने वाली हो तुम्ही महाविद्या, महावाया, महामेदा, महास्मरती, महामोक्ष, महामोहरूपा, महादेवी और महासुरी हो तुम्ही तीनों गुनों को उत्पन करने वाली सबकी प्रकृती हो भयंकर काल रात्री, महारात्री और मोह रात्री भी तुमी हो तुमी श्री, तुमी ईश्वरी, तुमी ही, तुमी रिम और तुमी बोध सोरूपा पुद्धी हो लज्जा, पुष्टी, तुष्टी, शान्ती और शमा भी तुमी हो तुम खडग गदा धारिनी शूल धारिनी गोर रूपा तथा गदा चक्र शंक और धनुश धारन करने वाली हो बान पूशंडी और परद ये भी तुमारे अस्त्र हैं तुम सौम में और सौवंतर हो इतना ही नहीं जितने भी सौम में एवं सुन्दर पदार्थ हैं उन सब की अपेक्षा तुम अत्यादिक सुन्दरी हो पर और अपर सब से रहने वाली परमेश्वरी तुम ही हो स्वर्व स्वरूपय देवी कही भी सत असत रूप से जो कुछ भी वस्तुए हैं और उन सब की जो शक्ती है वह तुम ही हो ऐसी अवस्था में तुम्हारी इस्तुती क्या हो सकती है जो इस जगत की शृष्टी पालन और संगार करते हैं उन भगवान को भी जब तुमने निद्रा की अधिन कर दिया है तब तुम्हारी इस्तुती करने में यहां कौन समर्थ हो सकता है मज़को भगवान शंकर को तथा भगवान विश्णु को भी तुमने ही शरीर धारण कराया है अतह तुम्हारी इस्तुती करने की शक्ति किसमे है देवी तुम तो अपने इन उदार प्रभाव से प्रशंसित हो ये जो दोनों दुदर्श असुर मदू और कैटब हैं इनको मोह में डाल दो और जगदीश्वर भगवान विश्णु को शीगर ही जगा दो साथ ही इनके भीतर इन दोनों महान असुरों को मार डालने की बुद्धी उत्पन्न कर दो रिशी कहते हैं राजन जब ब्रह्मा जी ने वहां मदू और कैटब को मारने के उपदेश से भगवान विश्णु को जगाने के लिए तमो गुण की अधिश्टात्री देवी यूग निद्रा की इस प्रकार इस्तुती की तव्वे भगवान के नेत्र मुख नासिका बाहू रदय और वक्ष स्तल में निकल कर अव्यक्त जन्मा ब्रह्मा जी की दुरुष्टी के समक्ष खड़ी हो गई यूग निद्रा से मुक्त होने पर जगत की स्वामी भगवान जनारदन उस एकान वन के जल में शेशना की शैया से जाग उठे फिर उन्होंने उन दोनों असरों को देखा वे दुरात्मा मदू और कैटब अत्यंत बलवान तथा पराक्रमी थे और क्रोध में क्रोध से लाल आखों के किये जाने ब्रह्मा जी को खा जाने के लिए उद्योग कर रहे थे तब भगवान हरी ने उठकर उन दोनों के साथ पाँच हजार वर्षों तक केवल बाहु युद्ध किया वे दोनों भी अत्यंत बल की कारण उन्मत हो रहे थे इदर महा माया ने उन्हें मोह में डाल रखा था इसलिए वे भगवान विश्णू से कहने लगे हम तुमारी वीर्टा से संतुष्ट हैं तुम हम लोगों से कोई वर मांगो श्री भगवान बूले यदि तुम दोनों मुझवर प्रसन्न हो तो अब मेरे हाथ से मर जाओ मारे जाओ बस इतना सा ही मैंने वर मांगा है यहां दूसरे किसी वर से क्या लेना है रिशी कहते हैं इस प्रकार धोके में आ जाने पर जब उन्होंने संपोन जगत में जल ही जल देखा तब कमल नयन भगवान से कहा जहां पृत्वी जल में डूबी हुई ना हो जहां मुखा इस्तान हो वही हमारा वद करो रिशी कहते हैं तब ततास्तु कहकर शंक चक्र और गदाधारन करने वाले भगवान ने उन दोनों की मस्तक अपनी जांग पर रखकर चक्र से काट डाले इस प्रकार ये देवी महा माया ब्रह्मा जी की इस्तुदी करने पर स्वयम प् पुनहा तुमसे उनके प्रभाव का वर्णन करता हूँ सुनो इस प्रकार श्री मारकंडे पुराणे में सावर्णी के मनवंतर की कथा के अंतरगत देवी महात में मदू कैटब वद नामक पहला अध्याय पूरा हुआ बोलिये श्री लक्ष्मी नारैन भगवान की जै महा माया शक्ती की जै दुरगा माता की जै तो मित्रो हमारे इस ज्ञानवर्दिक वीडियो को आप अधिक सेधिक लोगों को शेर कीजेगा लाइक कीजेगा और यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो के बैल आइकन को भी आउन कर लीजिए ऐसा ही नए नए वीडियो देखने के लिए आप सभी को सादर जैशी कृष्ण सादर धन्यवाद